Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे आइसलैंड में ज्वालामुखी विस्फोट के बारे में। आइसलैंड के ग्रिंडाविक में सबसे ज्यादा आबादी वाले हिस्से में ज्वालामुखी फट गया है। देश के मौसम विभाग ने बताया है कि वोल्केनो फटने से पहले यहाँ पिछले एक महीने में हजारों भूकंप दर्ज किए गए हैं। ग्रिंडाविक में जमीन फटने से करीब 3.5 किलोमीटर लंबी दरार पड़ चुकी है, जो लगातार बढ़ती जा रही है। आइसलैंड की राजधानी रेक्येविक में यह सिर्फ 40 मीटर दूर है। इस दरार से लावा लगातार 100 से 200 स्क्वायर मीटर प्रति सेकंड की दर से निकल रहा है। भूकंप के बाद से वहां से हजारों लोगों को हटाया जा चुका है। 4000 लोगों को अब तक हटाया गया है। प्रशासन ने लोगों को इस इलाके के आसपास भी जाने से मना किया है। आइसलैंड के रेकेन्स पेनिनसुला में पिछले महीने से ही सड़कें धंसना शुरू हो गई थी। भूकंप की चेतावनियों के बीच वहां रह रहे करीब 4000 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भेज दिया गया है। देश के मौसम विभाग के अनुसार नवंबर में ग्रिंडाविक की जमीन के नीचे 10 किलोमीटर लंबाई में लावा बह रहा था। यह सतह से करीब 800 मीटर नीचे था। पिछले दो साल में इस क्षेत्र में करीब चार ज्वालामुखी फट चुके हैं। मार्च 2021 में भी इसी इलाके में एक बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था। तब दरार से करीब छह महीने तक लावा बहता रहा था। इसके बाद अगस्त 2022 में फिर एक ज्वालामुखी फूटा और इसका लावा तीन हफ्तों तक बहता रहा। भूगोल के आधार पर आइसलैंड काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि आइसलैंड में 140 ज्वालामुखी हैं। आइसलैंड की आबादी करीब चार लाख है और यहाँ 140 ज्वालामुखी हैं। इनमें से करीब 33 एक्टिव वोल्केनो हैं। देश दो टेक्टोनिक प्लेटों पर बसा हुआ है। ये प्लेट्स खुद समुद्र के नीचे मौजूद एक पर्वत श्रृंखला में बटी हुई हैं। इस पर्वत में लगातार मैग्मा निकलता रहता है। आइसलैंड में पिछले कुछ दिनों में आए भूकंप के झटकों का फिलहाल यहाँ के सबसे बड़े कटला ज्वालामुखी पर कोई भी असर नहीं पड़ा है। वैज्ञानिकों का मानना है कि ये ज्वालामुखी भी जल्द ही फट सकता है। काटला में 1721 के बाद से अब तक पांच विस्फोट हुए हैं। ये 33 से 78 साल के अंतराल पर होते हैं। काटला में आखिरी विस्फोट 1918 में दर्ज किया गया था। अब हम बात करेंगे ज्वालामुखी क्या होता है। ज्वालामुखी पृथ्वी की सतह में एक छिद्र है जिसके माध्यम से लावा, ज्वालामुखी राख और गैसें निकलती हैं। प्राचीन लोगों का मानना था कि ज्वालामुखी देवताओं के नियंत्रण में थे। दरअसल ज्वालामुखी शब्द रोमन आग के देवता वल्कन से आया है।
ज्वालामुखी पृथ्वी पर मौजूद सात टेक्टोनिक प्लेट्स और 28 सब टेक्टोनिक प्लेट के आपस में टकराने के कारण बनती है। दुनिया का सबसे एक्टिव ज्वालामुखी माउंट एटना इटली में है। वर्तमान में दुनिया भर में लगभग 1500 संभावित सक्रिय ज्वालामुखी हैं। इनमें से एक सौ उनहत्तर संयुक्त राज्य अमेरिका में है। अब हम जानेंगे कि भूकंप कैसे आता है। हमारी धरती की सतह मुख्य रूप से सात बड़ी और कई छोटी-छोटी टेक्टोनिक प्लेट से मिलकर बनी है। ये प्लेट्स लगातार तैरती रहती है और कई बार आपस में टकरा जाती है। टकराने से कई बार प्लेट्स के कोने मुड़ जाते हैं और ज्यादा दबाव पड़ने पर ये प्लेट्स टूटने लगती हैं। ऐसे में नीचे से निकली ऊर्जा बाहर की ओर निकलने का रास्ता खोजती है और इस डिस्टर्बेंस के बाद भूकंप आता है। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.